हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम sample question paper class tenth के बच्चों के लिए डिस्कस करेंगे। तो ये sample paper आपके बोर्ड एग्ज़ाम के पेपर, जो फाइनल टर्म का आपका पेपर होगा बोर्ड एग्ज़ाम का, उसी के आधारित ये पेपर है पूरा। हिंदी का पेपर है अस्सी मार्क्स का और तीन घंटे का पेपर है। आप भी साथ साथ इसे सॉल्व कर सकते हैं और मैं इसके सॉल्यूशन भी आपको साथ साथ करवाऊंगी। तो सबसे पहले आपका पैसेज आता है और हम पैसेज को भी पढ़ेंगे क्योंकि हिंदी और इंग्लिश, आपके हिंदी और इंग्लिश में ही अनसीन पैसेज आते हैं, यानी अपठित गद्यांश आते हैं। तो पैसेज में क्योंकि ये आपको पाँच नंबर, दस नंबर, ऐसे ऐसे नंबर के क्यों आते हैं? अब ये ज़्यादा नंबर के आ रहे हैं तो थोड़े टिपिकल भी हो जाते हैं, यानी आपको अगर आपने करेक्ट आंसर नहीं लिखा ना इसमें तो आपके नंबर कट जाते हैं। तो <clears throat> और आपने देखा कि ये तो फर्स्ट लाइन से है, जबकि उसका आंसर सेकंड लाइन में भी हो सकता है और आपने बिना देखे समझे कुछ भी आंसर लिख दिया तो वो गलत हो जाता है। तो गद्यांश को करने के लिए भी हम साथ साथ देखेंगे। तो गद्यांश करना है, पहले हम इसे पढ़ेंगे फिर इसका आंसर करेंगे। घर जैसा छोटा सा, क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा नहीं होता तो आप दो मिनट के अंदर पेपर में भी इसे पढ़ सकते हैं। घर जैसा छोटा सा शब्द भावनात्मक दृष्टि से एक विश, बहुत विशाल होता है। इस आधार पर मकान, भवन, फ्लैट, कमरा, कोठी, बंगला आदि इसके समानार्थी बिल्कुल भी नहीं लगते हैं, क्योंकि इस इनका सामान्य संबंधों, दीवारों, छतों और बाहरी व आंतरिक साज सज्जा तक सीमित होता है। जबकि घर प्यार, भरोसे और रिश्तों की मिठास से बनता है। एक आदर्श घर वही है जिसमें प्रेम व भरोसे की दीवारें, आपसी तालमेल की छतें, रिश्तों की मधुरता के खिलखिले रंग, स्नेह, सम्मान व संवेदनाओं की सज्जा हो। घर में भावनात्मक वह है आ, वह भावनात्मक जो संबंधों को महक कर परिवार को जोड़े रखती है। ये बात हमें अच्छी तरह याद रखनी चाहिए कि जब रिश्ते महकते हैं तो घर महकता है, प्यार अटखेलियाँ करता है तो घर अटखेलियाँ करता है, रिश्तों का उल्लास घर का उल्लास होता है। इसलिए रिश्ते तो घर और रिश्तों के बीच बहुत प्रेम घर की नींव है। ये नींव जितनी मजबूत होगी घर उतना ही मजबूत होगा। ना जाने क्यों आज का मनुष्य संवेदनाओं से दूर जा रहा है। उनके मन की कोमलता कठोरता में बदल रही है। दिन रात कार्य में व्यस्त होने और धनोपार्जन यानी धन की धन को इकट्ठा करना यानी पैसे कमाने की अति यानी उसकी एकदम लत लग जाना, तीव्र लालसा से उसके अंदर मशीनियत बढ़ रही है यानी मशीनी युग बढ़ रहा है, इसलिए उसके घर के मायने बदल रहे हैं, यानी वो घर के रिश्तों में नहीं ध्यान दे रहा, उसकी अहमियत बदल रही है। इसी कारण आज परिवार में आपसी कलह हो रहा है यानी लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, द्वंद्व हो रहा है आदि बढ़ रहे हैं। आज की पीढ़ी प्राइवेसी यानी प्राइवेसी रखती है, यानी आप लिख सकते हैं व्यक्तिता के नाम पर एकाकीपन, यानी प्राइवेसी के नाम पे सब कहते हैं ना मुझे अकेले रहना, एकाकीपन में सुख खोज रहे हैं।
उसकी सोच मेरा, और उनकी सोच क्या होती है, मेरा कमरा हो, मेरी दुनिया हो, यही तक सिमट गई है। एक छत के नीचे रहते हुए भी एकाकी होते जा रहे हैं, यानी अगर एक घर के अंदर भी रह रहे हैं ना तो सब किसी पे ध्यान नहीं देते, एकाकी ही रहते हैं। काश सब घर की अहमियत समझे और अपना अहम यानी अहंकार हटाकर घर को घर बनाए। तो आप समझ, आप तो समझ गए होंगे घर के बारे में दे रखा है, घर हमारा मकान वगैरह नहीं होता। अब हमने पैसेज को पढ़ा है, अगर आपने इसे बिना स्किप करे साथ साथ देखा है तो आपको भी समझ आ जाएगा। तो इसका आधारित प्रश्न है, भावनात्मक दृष्टि से घर जैसे छोटे शब्द की विशालता से निहित है। प्रेम, विश्वास, नाताओं का माधुर्य व संवेदना, आकर्षक बनावट, सुंदर लोग और विभिन्न, तो सुंदर लोग ऐसा तो कुछ हमने नहीं पढ़ा था। सुंदर रंग संयोजन, आंतरिक सजावट यानी अंदर की सजावट, तो अंदर की सजावट घर की सजावट से कोई मतलब नहीं है। स्नेह, सम्मान, सरसता, संवेदनाएं, संपन्नता व साज सज्जा। तो अब दिख इसमें हमारा पहला कथन सही है और यहाँ पे हमारा फोर्थ कथन भी सही है। तो कथन एक सही है हमारा, कथन एक और दो, दो वाला तो करेक्ट नहीं है तो ये वाला गलत हो जाएगा। गा में हमारा कथन दो और कथन तीन, तो कथन दो और तीन तो गलत ही है, तो ये भी गलत हो जाएगा हमारा। फिर हम इसमें हमारा कथन तीन और कथन चार, तो इसमें कथन तीन गलत है पर चार सही है, पर ये भी गलत हो जाएगा, तो इसमें का ऑप्शन आपका कथन का सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन। सामान्य रूप से मकान, भवन, फ्लैट, जो फ्लैट, कमरा, कोठी आदि शब्दों का संबंध किससे होता है? हृदय की भावनाओं से, वैभव और समृद्धि से, स्थानीय सुविधाओं से, बनावट या सजावट। तो, तो दिल की भावना से तो नहीं होता ये, वैभव से नहीं होता, स्थानीय सुविधाओं से नहीं होता, बनावट से, सजावट से हम फ्लैट कहते हैं कि ये मेरा बड़ा मकान है, फ्लैट है, भवन है, तो घ ऑप्शन हो जाएगा। आज की पीढ़ी को सुख किसमें दिखाई दे रहा है? अकेलेपन में, एकांतिका, तो निजी जीवन व एकांतिका में, परिवार में नहीं दिखता उन्हें, बिना मेहनत सब कुछ मिल जाने में उसमें इसमें दिखाई दे रहा है सुख, धन कमाने में सुख दिखाई दे रहा है, परिवार भावनात्मक संबंधों में उन्हें सुख दिखाई दे रहा है, पर उन्हें किसमें दिखाई दे रहा है? निजी जीवन और एकांत, यानी अकेले रहने में, प्राइवेसी में रहने में उन्हें सुख दिख रहा है। नेक्स्ट है, प्रेम को घर का क्या बताया गया? तो प्रेम को घर का आधार बताया गया। आपने गद्यांश ध्यान से पढ़ा होगा, आभूषण नहीं बताया गया, भरोसा नहीं बताया गया, उल्लास नहीं बताया गया। आ, फिर यहाँ पे असर्शन रीज़न, यानी आपको बताना है कथन और कारण में से सही क्या है। आदमी के अंदर संवेदनाओं की जगह मशीनियत बढ़ती जा रही है। ये सेंटेंस अभी हमने पढ़ा था गद्यांश में।
क्योंकि यानी उन्हें संवेदनाओं से ज़्यादा मशीनें यानी मशीनी चीज़ें ज़्यादा बढ़ रही हैं क्योंकि व्यस्तता और अथोपिज्म की अति महत्वाकांक्षा ने उसे यहाँ तक पहुँचा दिया यानी क्योंकि लोग बिज़ी रहने लगे हैं और उनकी महत्वाकांक्षाएँ बहुत आगे बढ़ चुकी हैं, इसलिए उन्होंने वहाँ तक पहुँचा दिया है। तो आप देखिए, कथन तो हमारा सही है। हाँ ये हम हमने गद्यांश में भी पढ़ा था, पर कारण जो है उसकी आ, कारण जो है हमारा उसकी आ, सही व्याख्या नहीं कर पा रहा है। कथन सही है पर कारण उसकी सही व्याख्या नहीं कर पा रहा। या फिर हम व्यस्तता यानी मशीनें तभी बढ़ गई है तभी बिजीपन आया है तो ये हमारा ग ऑप्शन कथन भी सही है और कारण उसकी सही व्याख्या कर रहा है। क्योंकि यहाँ पे ऑप्शंस उल्टे दे रखे हैं तो मुझे थोड़ा डाउट लगा। आ, क्योंकि आपके ऑप्शंस पहले ये होता है कि ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है तो इसमें आपका ग ऑप्शन कथन सही है कारण और उसकी सही व्याख्या कर रहा है। अब जो दूसरा प्रश्न हमें पोयम के आधार पर दे रखा है इस पोयम को आपको पढ़ना है छोटी सी है इसे भी पढ़ लेते हैं। पोयम यानी पद्यांश। सच हम नहीं सच तुम नहीं सच है महज संघर्ष ही। संघर्ष से हटकर जिए तो क्या जिए हम या कि तुम। जो नत हुआ वह मृत हुआ, जो व्रत से झरकर कुसुम, जो पंथ भूला भूल रुका नहीं, जो हार देख झुका नहीं। जिसने मरण को भी हो जिया जीत, जीवन वही, सच हम नहीं सच तुम नहीं, सच है महज संघर्ष ही। ऐसा करो जिससे ना प्राणों में कहीं जड़ता रहे, जो है जहाँ चुपचाप अपने आप से लड़ता रहे। जो भी परिस्थितियाँ मिले, कांटे चुभे, कलियाँ खिले, टूटे इन नहीं इंसान, बस संदेश यौवन का यही, सच हम नहीं। अपने हृदय का सत्य अपने आप आ, अपने आप हमको खोजना, हमने नयन का नीर अपने आप हमको पोंछना। आकाश सुख देगा नहीं, धरती पसीजी है कहीं, हर एक राही को भटक कर ही दिशा मिलती रही, सच हम नहीं। अब इस कविता में आपको भाव जो इतने दे रखे थे उसे कथन को पढ़कर आपको बताना कौन सा सही है। प्रतिकूलता के विरुद्ध जूझते हुए बढ़ना ही जीवन की सच्चाई है। परिस्थितियों से समझौता कर लेना चाहिए और जोखिमों से बचना ही उचित है। गलत है ये तो। लक्ष्य संधान हेतु मार्ग से भटक जाने का भय त्याग देना चाहिए, ये भी सही है आपका। जीवन में अपने छोले जीवन में अपने छाले खुद सहलाने का दर्शन अपनाना चाहिए। तो ये थोड़ा आपका सेंटेंस तो सही है बट आपका जो लैंग्वेज है वो गलत है। तो इसमें हम देखते हैं, इसमें आपका फ़र्स्ट ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट था। तो इसमें सेकंड तो गलत था, फ़र्स्ट और थर्ड सही है, फ़र्स्ट इसमें थर्ड और फोर्थ भी तो सही था ना, तो इसमें आपका ग ऑप्शन फ़र्स्ट थर्ड और फोर्थ करेक्ट हो जाएगा।
फिर है मरण अर्थात मृत्यु को जीतने का आशय क्या है? तो साधुता व साधना से अमृत प्राप्त करना, योगाभ्यास व जीविषयों से दुर्गाई हो जाना, तो ये हमें पद्यांश में दे रखा था। जीवन व जीने के बाद भी आदर्श रूप से स्मरण किया जाना मरण अर्थात मृत्यु को जीतने का आशय है। यानी मृत्यु से भी जीत जाए आप, यानी जब जीवन के बाद भी आपके आदर्श, आपके आपके विचारों को लोग याद रखें, आपको बार बार याद करें, तो उसे आपको स्मरण करें, वो हम मृत्यु से भी जीत जाते हैं। नेक्स्ट है, आकाश सुख देगा नहीं, धरती पसीजी है कहीं, का अर्थ क्या है? तो इसमें इसका मतलब है यानी जुझारू बनकर, यानी इसका साफ साफ अर्थ है, यानी आपको आसमान सुख नहीं देगा, आपको धरती सुख नहीं देगी, आपको अपना सुख किससे लेना है? खुद से लेना है। अपने दुखों से किससे लड़ना है? खुद को लड़ना है। यानी जुझारू बनकर स्वयं ही अपने जीवन के दुख को दूर करना है आपको। तो इसमें आपका ग ऑप्शन आ जाएगा। अपने आप से लड़ने का अर्थ है, अपने आप से लड़ना यानी अपने आप को मारना नहीं, अपनी दुर्बलताओं को अनदेखी ना करके उन्हें दृढ़ता से दूर करना। फिर है युवा व्यवस्था हमें सिखाती है कि क्या सिखाती है व्यवस्था हमें? स्वयं को चैतन्य, गतिशील, आत्मालोचक व आशावादी बनाए रखें, सही है। और सजग रहें, जीवन में सभी कठिन परिस्थितियाँ उत्पन्न ही ना होने दें, ये गलत है। आ, अगर उत्पन्न हो रही है तो हम उसका सामना करें, ये होता। सुख दुख उतार चढ़ाव को भाग्यवादी स्व बनकर स्वीकार करना नहीं, यानी हाँ, तो ये भी हमारा थोड़ा बहुत करेक्ट है। पर युवा अवस्था हमें दिखाती है कि प्र, आ, ये हमारी युवा अवस्था नहीं सिखाती। प्रतिकूल परिस्थितियों का आगे घुटने ना टेके बल्कि दो दो हाथ करें। तो यस, फर्स्ट और फोर्थ आपका ऑप्शन करेक्ट है। आप देखिए फर्स्ट सेकंड करेक्ट नहीं है, फर्स्ट फोर्थ करेक्ट है, तो ख ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अब आपका जो पेपर है उसमें दो पद्यांश तो दो आएँगे। पद्यांश आपको पहला वाला करना है या दूसरा वाला करना है। अगर आपको पहला वाला नहीं आ रहा है, कोई एक क्वेश्चन भी नहीं आ रहा ना उसमें से, तो दूसरा वाला कर लीजिए, अगर उस दूसरों के सारे आते हैं। तो यहाँ पे हम अथवा वाला भी कर लेते हैं। फसल किसान के कच्चे अधपके सपनों की लहल लहलाती आस है, ये उसके हृदय की गहराइयों में अंकुरित एक विश्वास है। ये विश्वास है दही हुई दीवार की चिनाई का, अठारह पार कर चुकी बेटी की सगाई का, परचूनिए की उधारी चुकाने का, मन के सपनों को नए परिधान पहनाने का। इसी विश्वास को सलामती के लिए ये मूंदता है आँखें, दिन में ना जाने कितनी बार और दुआएँ प्रेषित करता है ऊपर तक। भरोसे और आशंका की रस्साकशी में ना जाने कितनी बार वह जागता है नींद से और जगा देना चाहता है उस परमात्मा को भी जिसके बारे में वह सुनता आया है, सभी कुछ उसके हाथ ही है। और इसलिए जब फसल सौंधियाती है, असल में किसान के सपने सौंधियाते हैं और फसल घर आ जाने पर सपने पक जाते हैं।
तो ये पोएम बेसिकली फ़सल पर थी। फ़सल को किसानी के कच्चे अधपके सपनों को की लहलाती आस कहने का क्या कारण है? तो जो फ़सल है, वो देखकर बैंकों में सस्ते ब्याज पर ऋण सरलता से मिल जाना तो ये तो नहीं रीज़न है। रीज़न हमारा है फ़सल से किसान के सपने की समृद्धता, यानी जो फ़सल है, उसी से किसान की जो सपने होते हैं वो पूरे होते हैं, क्योंकि उससे वो पैसा कमा सकता है और एक भावनात्मक लगाव हो जाता है। तो सेकंड करेक्ट है। फ़सल से जुड़ी निराई, सिंचाई, कटाई, भंडारण आदि के सपने देखना तो ये भी नहीं है। फ़सल से ही अपने जीवन की ज़रूरी इच्छाओं के इच्छाओं के साकार होने की संभावना जुड़ी होना। तो इसमें आपका फ़र्स्ट ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। सॉरी सेकंड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है तो इसमें आपका ग ऑप्शन आ जाएगा। ग ऑप्शन कथन सेकंड और फोर्थ करेक्ट है। फिर सेकंड क्वेश्चन दे रखा है हमें, किसान के हृदय की हृदय की गहराइयों में अंकित हुए विश्वास की परिधि में आते हैं, क्या आते हैं? अति आवश्यक कार्य एवं मन के भावनात्मक सपने। दुआएँ प्रेषित करता है ऊपर तक, क्या इसका क्या आशय है? तो जो फ़सल की कुशलता हेतु मन ही मन ईश्वर से प्रार्थना करना, यानी दुआएँ ऊपर देता है। भरोसे और आशंका से, आशंका की रस्साकशी में, इसमें किसान की मनोदशा से जुड़ी हुई क्या मतलब है इसका? तो ईश्वर पर विश्वास, किंतु फ़सल की कुशलता को लेकर मन अंकन, आशंकित कर रहना, वो हमारा भरोसा और आशंका की रस्साकशी में जो किसान की मनोदशा है। किसान अपनी फ़सल के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ा हुआ है। व्यवसाय और व्यवसायी के बीच ऐसे संबंध स्वाभाविक होते हैं। तो इसमें आप देखिए कथन तो सही है, पर इसका रीज़न करेक्ट नहीं है, क्योंकि सही व्याख्या नहीं कर रहा कि हम अपने काम से तो इतना भावनात्मक रहते ही हैं, तो ऐसा रीज़न नहीं हो सकता। तो इसमें आपका घ ऑप्शन रहेगा, कथन सही है और किंतु कारण कथन की सही व्याख्या नहीं कर रहा। कथन भी सही है, कारण भी सही है, पर कारण सही व्याख्या नहीं कर रहा। फिर है तीसरा प्रश्न, अब आपको यहाँ पे ग्रामर आ गई है, ग्रामर के क्वेश्चन है। रचना के आधार पर वाक्य भेद है। रचना के आपके आधार पर वाक्य भेद तीन प्रकार के होते हैं, मैं पहले ही बता देती हूँ। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। सरल वाक्य जो एक ही सेंटेंस एक ही बार में एंड हो जाए। संयुक्त वाक्य में और लग जाता है जब दो सेंटेंस होते हैं। मिक्स वाक्य जब पहला वाक्य दूसरे वाक्य पर आश्रित हो, यानी पहला वाक्य जब आपने बोला तो उससे वो बोलकर इनकम्प्लीट लगे और दूसरा वाक्य आपको बोलना ही पड़ जाए, तो वो होता है हमारा मिश्रित। तीनों मैंने समझा दिया, अब उसके क्वेश्चन कर लेते हैं।
तो पहला है प्रश्न, ना तो तुम वहाँ जा सके, ना ही मैं। तो इसका सरल वाक्य में, ये हमारा मिक्स वाक्य है, इसे हमें सरल वाक्य में, सरल वाक्य यानी हमें एक ही सेंटेंस बनाना है, यानी वो भी नहीं जा सकता और मैं भी नहीं जा सका तो यानी हम दोनों ही नहीं जा सके तो हम लिख लेंगे, तुम और मैं दोनों ही वहीं नहीं जा सके। सेकेंड है, सूर्योदय हो सूर्योदय होते ही प्रकृति का सौंदर्य खिल उठा। अब इसका संयुक्त संयुक्त वाक्य में दो होते हैं, दो वाक्य होने चाहिए तो सूर्योदय हुआ और प्रकृति का सौंदर्य खिल उठा। दो वाक्य हो गए, सूर्योदय होते हैं, होता है और प्रकृति का सौंदर्य खिल उठता है। ख ऑप्शन आ जाएगा। आपके आवाज़ उठाने पर हम, आपके आवाज़ उठाने पर सभी आपके पास साथ खड़े हो जाएँगे। इसका मिक्स वाक्य क्या हो जाएगा? यानी इसका मिक्स वाक्य बताना है। मिक्स वाक्य यानी आश्रित वाक्य। आप आवाज़ उठाएँगे तो सभी आपके साथ खड़े होंगे, यानी आप आवाज़ उठाएँगे तो सभी आपके साथ खड़े होंगे। ख ऑप्शन आपका करेक्ट है। इसमें मिक्स वाक्य को पहचान कर आपको सही विकल्प बताना है। तो आप देखिए, आप कह सकते थे, ये एक सेंटेंस खत्म हुआ कि गलती आपने नहीं की, ये भी मिक्स वाक्य है। यदि आप अपना पक्ष रखते, इतना बोलने पर आगे हमें बोलना पड़ेगा तो अवश्य ही निषेध सही होता, ये भी मिक्स वाक्य है। जब आपने गलती ही नहीं कही तो उसका दंड आपको नहीं क्यों मिलेगा, ये भी मिक्स वाक्य है। क्योंकि दोष कोई और है, इसलिए ये दोष अपने ऊपर बिल्कुल मत लीजिए। तो चारों ही मिक्स वाक्य है तो इसमें आपका ग ऑप्शन चारों ही सही है आपका आ जाएगा। अब नेक्स्ट आपको दे रखा है, बिल्ली आई और दूध पी गई। अब बिल्ली आई और दूध पी गई, इसमें आपको सही वाक्य को आ, मेल करना है। बिल्ली आई दूध पी गई, दो वाक्य हैं तो ये संयुक्त वाक्य हो जाएगा, इसमें संयुक्त वाक्य। यदि दूध बाहर ना रखा होता तो बिल्ली ऐसा नहीं कर पाती, तो आश्रित वाक्य नहीं, अगर ये वाला वाक्य नहीं बोला होता तो ये वाला वाक्य पूरा नहीं कहलाता। तो यदि बिल्ली ना दूध बाहर ना रखा होता तो बिल्ली ऐसा नहीं कर पाती, तो ये आपका मिक्स वाक्य है। अब ये पूरा एक ही सेंटेंस आप देखिए, हम दिल्ली का, हम बिल्ली का दूध हम बिल्ली का झूठा दूध फेंकना पड़ा, तो इसमें आपका सरल वाक्य आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके हैं यहाँ पे वाच्य से आधारित। वाच्य भी तीन प्रकार के होते हैं। एक तो कृतवाच्य जो कि हमारे कर्ता पे फिर आ, कर्ता पे होते हैं, एक होते हैं हमारे कर्मवाच्य और एक होता है हमारा भाववाच्य। अब इस तीनों के बारे में एक बार थोड़ा थोड़ा मैं बताती हूँ। कृतवाच्य अगर आपका कर्ता, जस्ट लाइक मैं एक सेंटेंस लिख देती हूँ जिसमें आपको कोई दिक्कत ना हो। राम खाना खाता है, यहाँ पे आप देखिए राम यहाँ पे है भी है, राम के अनुसार क्रिया चल, जो क्रिया है वो हमारी राम के अनुसार है, तो हमारा वाक्य कैसा होगा, कृतवाच्य होगा। अगर राम, अगर यही सेंटेंस के अगर लिख दिया राम के द्वारा खाना खाया जाता है, तो राम के द्वारा यानी खाना यहाँ पे जो है वो कर्म आ गया। खा राम के द्वारा क्या किया जाता है, खाना खाया जाता है, तो खाना यहाँ पे प्रधान है, तो प्रधान और जस्ट लाइक राम, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ के द्वारा खाना का तो खाना ही लिख दिया, खाना खाया जाता है, खाना खाया जाता है। तो यहाँ पे जो क्रिया है वो हमारी कर्म के अनुसार लगती है। और भाववाच्य में हमारा जो होता है वो एक भाव प्रकट होता है, यानी जो क्रिया है वो भाव के अनुसार लगती है, ना कर्म के अनुसार लगती है ना क्रिया के अनुसार, कर्ता के अनुसार लगती है। इसको पहचानने के लिए भी हम देख सकते हैं, कर्ता में सॉरी कृतवाच्य में हमारा ने यूज़ होता है ज़्यादातर। कर्मवाच्य में हम द्वारा कर रही है तो कर्मवाच्य ज़्यादातर सेंटेंस में नहीं, पर मेनली ये हम देख पहचान ले सकते हैं। और भाववाच्य में से और नहीं ज़्यादातर यूज़ होते हैं, से और नहीं लग जाए तो वो हमारा भाववाच्य हो जाता है। तो यहाँ पे पहला सेंटेंस है, भारत द्वारा मैच जीत लिया गया। तो भारत द्वारा मैच जीत लिया गया, यहाँ पे जो मैच है जीत लिया गया वो हमारा, मैंने कहा कर्म, कर्म पे हमारी जो है क्रिया आई है, तो ये हमारा कर्मवाच्य हो जाएगा। गेंदबाजों ने मैच में बेहतरीन प्रदर्शन किया। किसने बेहतरीन प्रदर्शन किया? गेंदबाजों ने। तो ये हमारा कर्ता पे आई है। विपक्षी बल्लेबाज, यहाँ पे आप देखिए ने भी लगा है ना और द्वारा लगा है तो कर्मवाच्य, ने लगा है तो कृतवाच्य। विपक्षी बल्लेबाजों ने क्रीज पर रुका नहीं जा सकता, तो रुका और से भी लगा और नहीं भी लगा है तो वो भाववाच्य आ जाएगा। इससे तो आप पहचान सकते हैं। और इसमें आप देखिए फर्स्ट का हमारा सेकंड था, सेकंड का फर्स्ट था और थर्ड का थर्ड ही था। इनमें कर्मवाच्य का उदाहरण है, तो कर्मवाच्य मैंने बताया आपको, ज़रूरी नहीं है कि बार बार की द्वारा लगे ही, आ, कुछ में ही होता है ये, मैंने एक ऐसा पहचान बताई है। रवीना गज़ल नहीं गा पाती तो ये तो नहीं होगा, क्योंकि नहीं आ, आ, रवीना के अनुसार पाती हमारा ये कर्ता कर्ता के अनुसार लग रही है। रवीना पैदल नहीं पाती है तो ये भी कर्ता के अनुसार लगी है। रवीना से गज़ल नहीं गाई जाती है तो ये जो है रवीना से गज़ल नहीं गाई जाती तो गज़ल पे जोर हो रहा है तो यहाँ पे आपका ख ऑप्शन हो जाएगा। कृतवाच्य का उदाहरण बताइए, चलो आप घर चलें, तो चलो और चलें ये हमारा कर्त कर्ता जो है हमारा कर्ता के अनुसार ही चल रहा है, क्रिया हमारी जो है कर्ता के अनुसार चल रही है तो का ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। दादी जी पढ़ नहीं सकती, इसका भाववाच्य क्या होगा, यानी दादी जी से पढ़ा नहीं जा रहा, यहाँ हम अपना भाव बता रहे हैं। या दादी जी से पढ़ा नहीं जा सकता, दादी जी से कुछ भी नहीं पढ़ पाएंगी, ये तो गलत हो जाएगा। दादी जी से पढ़ा नहीं जा सकेगा, ऐसा भी नहीं है। दादी जी से पढ़ा नहीं जा सकता तो ये हमारा करेक्ट है। बिना सहारे बूढ़ी माँ से अब कहाँ अब चला नहीं जाता, इसका कर्तवाच्य बनाना है। ये भाववाच्य आपको कर्तवाच्य बनाना है, यहाँ पे आपका कर्ता प्रधान होगा। तो बिना सहारे बूढ़ी माँ अब चल नहीं पाती हैं, तो इसमें आपका खा हो जाएगा।
अब यहाँ पे पद परिचय दे रखा है। पद परिचय हम पद को देखते हैं, उसके अलावा हमें कुछ और नहीं देखना होता। सेंटेंस को देखिए मत देखिए, वो मैटर नहीं करता। हरियाली शब्द है, हरियाली शब्द हमारा भाववाचक संज्ञा है। ये तो हमें देखते ही पहचान लेनी चाहिए संज्ञा कौन सी है। अगर किसी व्यक्ति का नाम होता तो हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा, कहीं जाति से रिलेटेड क्लास वगैरह ऐसा नाम होता तो जातिवाचक होती। यहाँ पे हरियाली भाव वगैरह से है तो हमारी भाववाचक संज्ञा है। तो ये सबसे पहले अब यहाँ पे आप देखिए जातिवाचक संज्ञा और ये ये दोनों ऑप्शन तो करेक्ट हो कलेक्ट हो गए। भाववाचक संज्ञा का और खा में है। हरियाली हमारी स्त्रीलिंग में है, दोनों में स्त्रीलिंग है। अब हरियाली यहाँ तो नहीं है तो ये एक वचन है, हरियाली एक वचन है, हरियालियाँ होता तो बहुवचन, तो का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। जैसे ही एक ऑप्शन करेक्ट तो हमारा हमें पता चल गया ये वाला हमारा करेक्ट हो जाएगा। फिर है हमारा जोड़ से, तो जोड़ से हमारा रीतिवाचक क्रिया विशेषण है और इसमें क्रिया है मारी। अब ये रीतिवाचक आपके सिलेबस में नहीं है, पता नहीं, बट इस sample paper में आया है तो आपको इसके बारे में भी पढ़ लेना है। तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण आपका आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट है ये पुस्तक, तो इसमें ये जो है हमारा इसका पद परिचय निकालना है। ये हमारा सर्वनाम है और ये सार्वनामिक विशेषण है, क्योंकि आ, मतलब ये एक विशेषण है, पुस्तक के लिए विशेषण यूज़ हुआ है और ये क्या है सर्वनाम है, तो सर्वनामिक विशेषण होगा, संकेतवाचक नहीं होगा, परिणामवाचक नहीं होगा या निपात नहीं होगा। तो यहाँ पे ख ऑप्शन आपका करेक्ट है। आगे देखने की ज़रूरत नहीं है, विशेष हमारा पुस्तक ही होगा ऑफकोर्स। हालदार साहब ने पान खाया, तो खाया क्या है, खाया हमारी, आप देखिए इसमें हालदार साहब ने पान खाया, तो यहाँ पे सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया के बारे में, तो सकर्मक क्रिया ये दोनों तो नहीं होंगे। सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया क्या होती है वो मैं आपको बताती हूँ। सकर्मक क्रिया जिसमें हम आ, कर्म से, मतलब हमारा जो कर्म है उसकी कुछ कमी होती है या कुछ बढ़ता है उसके बारे में देखते हैं। अकर्मक क्रिया जो है हमारा सीधा कर्ता से रिलेटेड होती है, कर्ता पे कोई प्रभाव पड़ता है, पर सकर्मक क्रिया में कर्म में कोई प्रभाव पड़ता है। तो आप देखिए पान खाया यानी पान खत्म, अगर खाएँगे तो खत्म हो जाएगा ना, तो वो सकर्मक क्रिया हो जाएगी, यानी कर्म पे प्रभाव पड़ रहा है। कर्म हमारा क्या है, पान है, भूतकाल का है क्योंकि खाया है और कृतवाच्य है, तो इसमें आपका ख ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन, कुछ लड़के बाहर खेल रहे हैं, चाय में कुछ पड़ा है, यानी कुछ हमारा इसका कुछ का पर, आपको पद परिचय बता रहे हैं। तो कुछ हमारा आ, सबसे पहले पहला कुछ के लिए हम यूज़ करेंगे कुछ लड़के हैं, तो हम लड़के को गिने नहीं है तो ये अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा, सर्वनाम नहीं है, सार्वनामिक विशेषण नहीं है, परिणामवाचक नहीं है, तो ऑफकोर्स यही ग ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अलंकार आपको बताना है। अर्थ पहला है अर्थ बिना कब पूर्ण है शब्द सकल जग काज। तो यहाँ पे आप देखिए जब भी आ, आ, तो अर्थ का जो शब्द है हमारा वो तीन चीज़ों के लिए यूज़ हुआ है, शब्द, सकल और जग काज। तो जब एक शब्द के तीन अर्थ निकले तो वो हमारा श्लेष अलंकार होता है तो इसमें आपका श्लेष अलंकार आ जाएगा। कैसे कुलुषित प्राण हो जाए, मानो मन पाषाण हो जाए। तो जब श्लेष अलंकार नहीं होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा, क्योंकि उत्प्रेक्षा अलंकार की पहचान होती है मनु मानो जनु जानो। यानी जो किसी सेंटेंस में मनु आ जाए, मानो आ जाए, जनु आ जाए, जानो आ जाए, इसमें क्या आ गया, मानो आ गया, तो ये उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। मानवीकरण होता है जो इसमें मानव के और अतिशयोक्ति जो बड़ा चढ़ा के बोला जाता है। इधर उठाया धनुष क्रोध में चढ़ाया उस पर बाण, धरा सिंधु नभ कापे सहसा विकल हुआ जीवों के प्राण। यानी यहाँ पे धनुष उन्होंने चढ़ाया कि वो पे उनके सर भी कट गया, नभ काप भी लगा और उसके प्राण भी खत्म हो गए। तो जस्ट जस्ट धनुष उठाने से तो कुछ इतना कुछ होना नहीं लगा, तो ये बड़ा चढ़ा के बोला, तो ये अतिशयोक्ति घ आपका हो जाएगा। एक दिवस सूरज ने को सोची छुट्टी ले लेने की बात, सोचा कुछ पल सकूँगा मिलेगा, चलने दो धरती पर रात। यानी इसका मतलब है एक बार सूरज ने छुट्टी लेने की सोची कि मैं आ, कुछ मुझे सुकून के पल मिलेंगे और धरती पर हमेशा रात चलेगी। तो ऐसा तो हो नहीं सकता, नहीं नहीं सूरज तो छुट्टी नहीं ले सकता ना, सूरज इंसान थोड़ा ना कि छुट्टी ले लेगा। तो ये यहाँ पे सूरज की तुलना मानव से करी गई है कि छुट्टी कौन लेता है, मानव लेता है, तो ये मानवीकरण हो जाएगा। पांचवा कहती हुई उत्तरा के नेत्र जल से भर गए, हिमकणों से पूर्ण मानव हो गए पंकज। तो मैंने कहा था जब भी मानो मनु जानो जनु और ऐसे वर्ड्स आ जाए तो वो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, तो इसमें आपका फिफ्थ ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट सेवन क्वेश्चन है, यहाँ पे फिर आपका एक पैसेज आएगा जिसमें भी एमसीक्यू क्वेश्चन ही होंगे, इस आपको पढ़ना है और क्वेश्चंस के आंसर करना है। ये तो आपके चैप्टर से ही है तो आप पढ़ लेते हैं। कुछ नहीं पूछ पाए हवलदार साहब, कुछ पल चुपचाप खड़े रहे, फिर पान के पास पैसे चुकाकर जीप में आ बैठे, रवाना हो गए। बार बार सोचते क्या होगा उस कौम का जो अपने देश की खातिर घर गृहस्थी जीवन जिंदगी का सब कुछ होम देने वालों पर भी हंसती है और अपने लिए बिकने के मौके ढूंढती है। दुखी हो गए। पंद्रह दिन बाद फिर उसी कस्बे से गुजरे। कस्बे से गुजरने से पहले ही ख्याल आया कि कस्बे का हृदय स्थली में सुभाष की प्रतिमा अवश्य ही प्रतिष्ठापित होगी, लेकिन सुभाष की आँखों पर चश्मा नहीं होगा क्योंकि मास्टर बनाना भूल गया और कैप्टन मर गया। सोचा आज वहाँ रुकेंगे नहीं, पान भी नहीं खाएँगे, मोरकी की तरफ भी नहीं देखेंगे, सीधे निकल जाएँगे। ड्राइवर ने कह दिया चौराहे पर रुकना नहीं।
आज बहुत काम है, पान आगे कहीं खा लेंगे, लेकिन आदत से मजबूर आँखें चौराहे आते ही मूर्ति की तरफ़ उठ गई। कुछ ऐसा देखा कि ची चीखे रोको जीप स्पीड में भी थी। ड्राइवर ने ज़ोर से ब्रेक मारे। रास्ता चलते लोग देखने लगे। जीप रुकते ना रुक रुकते हालदार साहब जीप से कूदकर तेज तेज कदमों से मूर्ति की तरफ़ लपके और उसके ठीक सामने जाकर अटेंशन में खड़े हो गए। मूर्ति की आँखों पर सरकंडे से बना छोटा सा चश्मा रखा हुआ था, जैसे बच्चा बना लेते हैं। हालदार साहब भावुक हैं। इतनी सी बात पर उनकी आँखें भर आई। अब हालदार साहब क्या सोचकर दुखी हो गए होंगे? हालदार साहब नेताजी की मूर्ति पर आँखों पर चश्मा देखकर तो ना देखकर तो वो इस बात पे दुखी नहीं थे। देशभक्तों का मज़ाक उड़ाने वाली बिकाऊ कौम को देखकर तो वो जो पान वाला था वो देशभक्त कैप्टन का मज़ाक उड़ा रहा था, उसी पर वो दुखी हो गए थे। नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति की आँखों पर चश्मा नहीं होगा, हालदार साहब ऐसा क्यों सोच रहे थे? तो मूर्तिकार मास्टर की भूल और कैप्टन की मृत्यु के कारण, यानी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति पर आँखों पर चश्मा इसलिए नहीं हुआ क्योंकि मूर्तिकार ने तो बनाने वक्त भूल गया और कैप्टन की मृत्यु भी हो गई, अब चश्मा कौन लगाएगा। नेक्स्ट है, हालदार साहब की आदत से मजबूर आँखों ने क्या किया? ऑफकोर्स उन्होंने चौराहे पर आते स्वाभाविक मूर्ति की ओर उठ गई, तो इसमें आपका गा हो जाएगा। हालदार साहब क्यों चीख पड़े? क्योंकि नेताजी की मूर्ति पर क्या था, सरकंडे का चश्मा लगा देखकर वो चौंक गए, तो इसमें आपका ख ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सरकंडे से बना छोटा सा चश्मा किसका, किस बात का प्रतीक है? राष्ट्रीय धरोहर का संरक्षण देने का, अब नहीं, ये रॉन्ग हो जाएगा। हस्तकला के प्रति बड़े अनुराग का, ये भी गलत है। देशभक्त के, देशभक्तों के प्रति श्रद्धा व सम्मान का तो यस। सरकंडे जैसी वनस्पतियों को संरक्षित करने का तो नहीं, इसमें आपका देशभक्तों के प्रति श्रद्धा व सम्मान का है। आठवां प्रश्न है जो कि आपका सर्वाधिक तो प्रश्न ही दे रखा है। बालवती जो बालगोबिन भगत साधु की सभी परिभाषाओं पर किन गुणों के कारण खरे उतरे थे? तो वो मधुर गायन, खेती बाड़ी, गांधीवादी, सारा पूजन पूजा पाठ में बिताना, या फिर मृत्यु से ना घबराना, हर समय भजन में लीन रहना, बेटे व बहू से बहुत प्रेम करना, या फिर सात्विक गृहस्थ जीवन, सात्विकता, शुद्ध व्यवहार, कबीर दर्शन से सज्जित आत्मा। तो वो यही ऑप्शन करेक्ट है आपका। वो एक वो बालगोबिन भगत साधु की ये सारी जो विशेषता है वो उस पर खरे उतरे थे। काशी को संस्कृत की पाठशाला इसलिए कहा गया है क्योंकि, क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ विद्वानों, कला मर्मज्ञों, कलाकारों व स्नेह की सद्भावना की पावन स्थली है। तो इसमें आपका घ ऑप्शन हो जाएगा।
अब इस पद्यांश को पढ़ना है आपको और ये भी आपकी बुक का ही है। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज़ से राग जैसे कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढांस बनाता है। ये संगतकार से आपको दिया गया है। कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर, कभी कभी यूँ ही दे देता है उसका साथ, ये बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है। और फिर से गाया जा सकता है, गाया जा चुका राग और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊँचा ना उठाने की कोशिश, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए। अब यहाँ पे इसी से प्रश्न है, तार सप्तक से जब बैठने लगा उसका गला, इस पंक्ति में उस, उसका शब्द किसके लिए, ये यहाँ पे जो मेन जो गायक होता है उसके लिए, यानी प्रधान गायक के लिए दिया गया है। संगतकार के लिए नहीं दिया गया, गाने के इच्छुक संगीत प्रेमियों के लिए नहीं, वाद्य यंत्र बजाने के लिए नहीं दे रखा, ये प्रधान गायक के लिए दे रखा है। संगतकार का स्वर मुख्य गायक की सहायता कब करता है? जब ऐसा करने के लिए उसका मन करता है? नहीं। जब गायन को प्रभावी बनकर वह वाह वाही लूटना चाहता है? नहीं। गायन के द्वारा किसी पंक्ति विशेष गाने का आग्रह किए जाने पर? ये भी नहीं। गायक का कंठ कमज़ोर होने तथा प्रेरणा व उत्साह में गिरावट आने पर? तो यस, गायक का जब कंठ, जो प्रधान गायक होता है उसका जब कमज़ोर हो जाता है तो वो उसका स्वर मुख्य गायक की सहायता करता है। संगतकार किसका प्रतीक है? तो संगतकार संगीत को पागलपन की हद तक चाहने वाला और जज्बात का नहीं, स्वर को साधने के लिए अनवरत की जाने वाली साधना का, तो ये भी नहीं, किसी की सफलता में निस्वार्थ सहयोग करने की भावना का, तो यस, संगतकार हमें यही सिखाते हैं कि हमें किसी की सफलता में निस्वार्थ सहयोग करने की भावना रखनी चाहिए, यानी हम अगर कोई बढ़ रहा है तो हम उसकी अगर हेल्प कर सकते हैं उसके बढ़ने में तो हमें करनी चाहिए। तो इसमें आपका ग ऑप्शन आ जाएगा। चौथा, कभी कभी संगतकार गायक का यूँ ही साथ क्यों देते हैं? उसे ये संदेश देने के लिए कि वह स्वयं को अकेला ना समझे, तो इसमें आपका ख ऑप्शन आ जाएगा। संगतकार की मनुष्यता किन कार्यों से प्रकट होती है? तो संगतकार की जो मनुष्यता है वह स्वयं को विशिष्ट ना बनाकर प्रधान गायक की विशेषता बढ़ाने में ही उसकी मनुष्यता, यानी वो इसकी इंसानियत दिखती है कि वो अपने आप को, जबकि वो अच्छा गा सकता है पर वो अपने प्रधान गायक से ज़्यादा अच्छा नहीं गाता है। दसवां प्रश्न है, यहाँ पे पद पाठों के आधार पर आपको प्रश्न बताना है। जो फसल कविता में फसल की श्रेष्ठ परिभाषा के साथ प्रकाश में आ, में आए बिंदु है, यानी फसल कविता में फसल की श्रेष्ठ परिभाषा आपको बतानी है और उसके बारे में। तो ये कृषि संस्कृति, जैविक खेती को प्रोत्साहन, कृषि विज्ञान की समझ द्वारा खेती नहीं, पर्यावरण संरक्षण, उपभोक्तावाद, प्रकृति और मनुष्य के संबंध में नहीं, कृषि संस्कृति से निकटता, प्रकृति एवं मनुष्य से संयोग में सृजन। तो इसमें आपका ग ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
और कर्मवाद और भाग्यवाद वगैरह भी नहीं होगा। नेक्स्ट है, गोपियों को उद्धव का शुष्क संदेश पसंद न आने का मुख्य कारण क्या था? तो गोपियों को उद्धव का, उद्धव के कठोर वचन तो उद्धव ने कठोर वचन तो नहीं बोले थे। उद्धव की वाकपटुता की कमी, उसने अच्छे से नहीं बताया था, हृदयहीन था, यानी उसका हार्टलेस था वो, ये भी नहीं था। गोपियों का प्रेम मार्ग के स्थान पर ज्ञान मार्ग को पसंद करना तो नहीं, गोपियाँ प्रेम मार्ग को कैसे छोड़ सकती थी, ये तो नहीं था। अब गोपियों को उद्धव का शुष्क संदेश, यानी उसका जो संदेश लाया था वो पसंद इसलिए नहीं आया क्योंकि गोपियों को ज्ञान मार्ग के स्थान पर प्रेम मार्ग को पसंद करना, यानी वो ज्ञान के बारे में इतना इतना नहीं, वो ज्ञान मार्ग पे नहीं चलना चाहती थी, वो प्रेम मार्ग पे चलना चाहती थी, हमेशा से वो प्रेम को पसंद करती थी। यानी इसमें आपका सॉरी घ ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर घ पे टिक कर लेंगे। तो ये वीडियो हो चुकी है बहुत लॉन्ग और और अब हम इसमें जो खंड का जो सेक्शन बी है इसके क्वेश्चन आंसर्स जो आपके पेपर्स में बहुत इंपॉर्टेंटली आते हैं वो हम अपनी नेक्स्ट पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आगे की जो आपका ईमेल लेखन वगैरह है वो भी हम इसी सैंपल में sample paper में कंप्लीट करेंगे पार्ट टू में। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ। इसी से जैसी वीडियोस ज़्यादा अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे तो पार्ट टू जल्दी से जल्दी अपलोड हो जाएगा। Thanks for watching you, bye bye guys.